सब्सक्राइब कर दो अपने इस यूट्यूब चैनल को और क्लिक कर दो इस बैल आइकोन पर ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो सबसे पहली ऐप्लिकीर उसका नाम है एडिट वृब नहीं जिसमें अगर आप कुछ भी ब्रॉर्वर करते हैं तो अगर अगर कुछ भी ब्रॉर करते सिर्फ 100 रूपीज का और ऐसा करने के बाद आप इसका स्क्रिंशोट लेके और आप इसको शेयर कर सकते किसी भी सोशल मीडिया वर्सप फेस्बूक इंस्टा पर जहां भी आप चाहें और आपने फ्रेंड्स के साथ प्रेंग कर सकते हैं और अगर आपको नहीं पता तो इंस् अगर आप थोड़ी देर तक होल्ड करते हैं तो आपके फोन का जो भी स्टेटस है जितनी भी आपके फोन में बैटरी है नेटवर्क आई हुए है वो सारे के सारे वहीं पर शौफ हो जाएंगे और जो इसका इंप्रेशन है वो काफी ज्यादा अमेजिंग है तो यह एप्लिकेशन बेसिकली काफी इंट्रेस्टिंग है तो यार बात करें फेस्बूक इंस्टाग्राम ट्वीटर की त इसके लिए आपको एक अप्लिकेशन बोडाउनलोड करना जिसका नाम है फ्लाइस हो और जो अप्लिकेशन है वो एप्लोक से भी कम साइज की है और इसी के अंदर आपको तीनों इंस्टाग्राम फेस्बूक और ट्वीटर को हैंडल करने के ओप्शन फिल जाते हैं और इस में आप अगर लोगिन करते हैं अपने अकाउंट्स को तो बेसिकली कोई प्रोब्रम नहीं है ओके तो जो यार फॉर्थ एप्लिकेशन हो है टैंप मेल जिसकी हैल्प से आप एक्चुली कुछ टैंपरी इमेल एडरस को जनरेट कर सकते हैं और कुछ ऐसी वेबसाइट्स प आपका एक बार रजिस्टेशन हो जाता है तो यार आपको गया बार में जाई मेल तो यार जो फाइनल एप्लिकेशन है उसको यूज़ करके आप कुछ ऐसे स्मार्टफोन में क्लिप बोर्ड के फंक्शन को ओन कर सकते हैं जिनमें ये फंक्शन अभी अवेलेवल नहीं है आप इस एप्लिकेशन को यूज़ करके बेसिकली क्लिप बोर्ड में पिछने जो 5-7 टेक्स्ट होते हैं वो बेसिकली आप डिरेक्ली ट्रांसलेट कर सकते हैं अपने स्टेटस बार से या आप चाते हैं स्पीक का ओप्शन दोहां से आप इन्हें सुन भी सकते हैं कि क्या एक्चुली लिखा हुआ है और यह अप्लिकेशन भी काफी अमेजिग है अगर आपके फोन में क्लिप बोर्ड भी है तब भी यह काफी है क्योंकि इसमें आपको पिछले 5-7 टेक्स्ट आपको डिरेक्ली अपने स्टेटस बार पर मिल जाते हैं और काफी अमेजिग है यार सच में तो यार यह थी पाँच अप्लिकेशन जो की उमीद करता हूं कि आपको अच्छे लगी तो वीडियो को भी लाइक करना यार शेर करना अपने दोस्तों के साथ जो की यूज करते हैं एंड्रूइट स्मार्ट फोन का और सब्सक्राइब करना चैनल को कुछ और इंट इंट्रस्टिंग और एक्सेटिट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई